तो इस वीडियो में हम कवर करने वाले क्लास नाइन्थ मैथ्स का एक्सरसाइज 1.2। तो किस तरह से आप एक number line पर इन सारे रूट्स को या रूट टू रूट थ्री जो भी इरेशनल नंबर होते हैं उनको कैसे number line पर लोकेट करोगे। अब number line वगैरह क्या होती है इसको समझेंगे। अच्छा, ये चीज़ थोड़ी बेसिक है, ये एग्जाम्पल्स है, इनको पहले क्लियर करते हैं, उसके बाद फिर एक्सरसाइज 1.2 की तरफ बढ़ेंगे हम। तो किस तरह से लोकेट करेंगे सारे नंबर्स को वो समझते हैं। number line क्या होती है, जैसे कि आप कोई भी लाइन ड्रॉ करते हो उस पर अगर आप नंबर प्लॉट करोगे तो वो number line बस आसान भाषा में। जैसे कि यहाँ पे ज़ीरो लिखा हमने, यहाँ पे वन, सॉरी वन, और उसके बाद में सीरियल से वही टू थ्री फोर, तो ये हो गई आपकी number line पॉजिटिव की तरफ, और ये हो गई आपकी number line नेगेटिव की तरफ, मतलब नेगेटिव साइड की, इस तरह से कुछ। और एरो रिप्रेजेंट यहाँ पे ये करेगा कि ये राइट हैंड पे आगे की तरफ बढ़ते आ रही है number line और ये लेफ्ट हैंड पे number line बढ़ती आ रही है। इस तरह से आप number line को ड्रॉ कर सकते हो, बेसिक चीज़ें। बट यहाँ पे जो नंबर आपको दिखाई दे रहा है ये सारे इंटीजर्स है और हमें रूट्स में जो नंबर है उनको रिप्रेजेंट करना है number line पर। तो किस तरह से करेंगे वो समझते हैं। तो इस तरह की मेथड को अगर आपको करना है सॉल्व तो आपको पाइथागोरस थ्योरम जो है आपने जो लास्ट टाइम पढ़ी होगी क्लास एट्थ में वो आपको पता होना चाहिए, या पाइथागोरस प्रॉपर्टी बोल सकते हो आप। कोई बात नहीं, अगर नहीं भी पता है तो थोड़ी ईजी है, बता देंगे, इसको समझ में आ जाएगी जल्दी। फिलहाल के लिए अगर आपको रूट टू को रिप्रेजेंट करना है तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे कुछ यूनिट्स या लाइंस प्लॉट करना पड़ेगी। जैसे अगर सबसे पहले हमें रूट टू प्लॉट करना है तो आप ज़ीरो से वन की ओर एक वन यूनिट प्लॉट कर दो। अच्छा, ये जो आपकी डिस्टेंस है ये आपके ऊपर है, आप कितनी प्लॉट कर सकते हो। कॉपी में अगर आपको दिखाना है तो आप जो भी है टू सेंटीमीटर भी ले सकते हो कि आपकी जो वन यूनिट है आपने उसको टू सेंटीमीटर रिप्रेजेंट कर रखा है। अब ये वन यूनिट है, जीरो से लेके वन यूनिट जो है इसको वन यूनिट कहेंगे, वन से टू वापस से आपने वन यूनिट बोल दिया, तो कुल मिला के यहाँ से जीरो से टू की जो डिस्टेंस हो जाएगी वो टू यूनिट कहलाएगी। तो आप इसको टू टू सेंटीमीटर में बना सकते हो, वन वन सेंटीमीटर पे भी प्लॉट कर सकते हो। टू सेंटीमीटर लेने पे या थ्री सेंटीमीटर लेने पे थोड़ा आपका जो ग्राफ है या डायग्राम है बड़ा बनेगा, थोड़ा अच्छा दिखेगा, क्लीन दिखेगा। फिलहाल के लिए हम आगे बढ़ते हैं। हमने अगर सबसे पहले अगर रूट टू को प्लॉट करना है तो ज़ीरो से वन आपने वन यूनिट प्लॉट कर दिया। वन यूनिट में आप कितना भी सेंटीमीटर लिख सकते हो। अभी हमने वन यूनिट मतलब आपका टू सेंटीमीटर प्लॉट किया है, टू सेंटीमीटर यहाँ पे वन यूनिट को रिप्रेजेंट कर रहा है। ओके, ये फिलहाल हमने यहाँ पे प्लॉट कर दिया। फिर वापस से जो वन है इस वन पे आप वन यूनिट प्लॉट कर दो, लेकिन ये 90 डिग्री पे बनाना आपको प्लॉट करना है, परपेंडिकुलर होना चाहिए। तो ये भी वन यूनिट है और ये भी वन यूनिट है। ओके, सबसे पहले क्या किया आपने ज़ीरो से वन वन यूनिट बना दिया और फिर इस पे भी एक वन यूनिट, मतलब जितनी डिस्टेंस आपकी यहाँ पे है उतनी ही डिस्टेंस या उतनी हाइट आपने यहाँ पे ली, लेकिन ये 90 डिग्री होना चाहिए। उसके बाद आपने ये जो ज़ीरो, सॉरी यहाँ पे ज़ीरो या आप इसको ओ पॉइंट भी बोल सकते हो। फिलहाल मैं यहाँ पे कोई भी पॉइंट नहीं ले रहा हूँ ताकि थोड़ा ईजी रहे चीज़ें। ओके, यहाँ से जो पॉइंट है इनको हमने ज्वाइन कर दिया। ये जो लाइन है आपकी ये कहलाएगी रूट टू। अब ये रूट टू कैसे आया अभी समझते हैं, थोड़ी देर में समझेंगे रूट टू आएगा, लेकिन ये रूट टू आएगा कैसे उसको समझते हैं।
तो ये root 2 आपको कैसे मिला है ये क्लियर हो गया होगा, लेकिन इस root 2 को आपको number line पे प्लॉट भी करना है। अब ये root 2 मिला कैसे, इसको पहले डिस्कस कर लेते हैं। तो पहले root 2 को डिस्कस करते हैं कि root 2 कैसे मिला। ओके, तो एक पाइथागोरस प्रॉपर्टी आपने पढ़ी होगी, इसका फॉर्मूला होता है H square is equal to P square plus B square. Okay, यहाँ पे आपको एच मतलब हाइपोटेनस, जो भी राइट एंगल होता है उसमें जो सबसे लॉन्गेस्ट साइड होती है वो हाइपोटेनस होता है। ओके, क्लियर है। ये जो बेस है नीचे इसको बी कहेंगे अपन, और ये जो परपेंडिकुलर लाइन की कहीं यहाँ पे खींच रखी है आपने इसको पी कहेंगे। क्लियर हो गया होगा। ये पी हो गया परपेंडिकुलर, ये बी मतलब बेस जिस पर ट्रायंगल टिका हुआ है, और ये सबसे लॉन्गेस्ट साइड ये हाइपोटेनस है। अब ये root 2 कैसे मिला यहाँ क्लियर होगा अभी सब। फिलहाल के लिए यहाँ पे अगर इस पोजीशन पे देखें अपन root 2 के लिए, तो ये जो बेस है 1 सेंटीमीटर है या 1 यूनिट, सॉरी 1 सेंटीमीटर नहीं 1 यूनिट कहेंगे अपन, और बी जो बेस आपने 1 यूनिट लिखा और परपेंडिकुलर सॉरी 1 यूनिट लिखा और बेस जो है वो 1 यूनिट लिख दिया, लेकिन इसका स्क्वायर है यहाँ पे, तो परपेंडिकुलर 1 यूनिट, यहाँ पे 1 यूनिट लिया था हमने जो, और बेस जो है वो 1 यूनिट लिया हमने। इन दोनों को लिख के हमने सॉल्व कर लिया। 1 का स्क्वायर 1 होता है, यहाँ पे भी 1 का स्क्वायर 1 होता है, 1 और 1 हो गया यहाँ पे 2। तो यहाँ पे एच स्क्वायर की जो वैल्यू है हमारे पास में रूट आई टू आई सॉरी, लेकिन हमें केवल एच चाहिए, मतलब हाइपोटेनस चाहिए इस जगह पे। तो हाइपोटेनस यहाँ पे आप कैसे ले सकते हो, आप ऐसा कर सकते हो कि जो स्क्वायर है वो यहाँ से रिप्लेस करके या हटा के आपने इस पर रूट लगा दिया, तो एच की जो एग्जैक्ट वैल्यू आ गई वो root 2 आ गई। तो इस तरह से हमें root 2 मिला यहाँ पे, क्लियर हो गया होगा। मतलब आपकी जो root 2 अगर आपको बनाना है, आप यहाँ पे शो करना है तो किस तरह से आया है वो, हमने एक राइट ट्रायंगल बनाया और उसकी हेल्प से आपने root 2 निकाल लिया। अब ये root 2 आपको number line पर प्लॉट करना है, तो ये जो डिस्टेंस है ये आपकी root 2 है, लेकिन हमें ये वाली डिस्टेंस इस number line पे प्लॉट करना है, तो आप कंपास की हेल्प से यहाँ पे इसको सेंटर मानोगे और यहाँ तक आप इसको आर्क लोगे और इसको मतलब मेज़र करोगे और इसको आर्क को बना के इस तरह से कुछ इस पॉइंट पर प्लॉट कर दोगे। तो ये जो पॉइंट आपको मिलेगा, ये वाली जो डिस्टेंस आपने यहाँ पे प्लॉट की, या आपको क्लियर अगर नहीं आ रहा है तो इतना आप मेज़र करके यहाँ पे भी आप उसको प्लॉट कर सकते हो स्केल से भी या रूलर से, कोई दिक्कत नहीं। तो ये वाला पॉइंट जो है ये आपका root 2 आ चुका है। तो इस तरह से आप root 2 को number line पे रिप्रेजेंट करते हो। एज it is अगर आपको root 3 रिप्रेजेंट करना है तो root 3 कैसे रिप्रेजेंट होगा उसकी एक अलग प्रोसेस है। फिलहाल के लिए यहाँ पे आपने root 2 को रिप्रेजेंट किया, ये root 2 का ना, काम क्लियर हो गया। कैसे root 2 आया ये मैंने यहाँ पे समझा दिया है, अगर इससे रिलेटेड कोई डाउट हो तो आप कमेंट करिएगा। फिलहाल के लिए root 3, अब root 3 को प्लॉट करने के लिए आपका जो root 2 बना हो उसके ऊपर ही आप प्लॉट कर सकते हो। कैसे, अब आपका जो root 3 प्लॉट करना आपको इस number line पे, तो आप क्या करेंगे, इस root 2 के ठीक ऊपर यहाँ पे इस पॉइंट पे एक 1 यूनिट परपेंडिकुलर प्लॉट कर देंगे, मतलब 90 डिग्री लेके आप इसको 1 यूनिट, 1 यूनिट आपने कितनी ली है 2 सेंटीमीटर, आप 2 सेंटीमीटर की लाइन खींच सकते हो, आपके ऊपर है वो। तो ये 1 यूनिट आ गया। अब आपने जो ये नया पॉइंट मिला है इस पॉइंट से इस पॉइंट को आप क्या कर लोगे, ज्वाइन कर दोगे। मैं यहाँ पे पॉइंट के नाम नहीं दे रहा हूँ ताकि कंफ्यूजन कम हो। ओके, तो ये आपका पॉइंट मिल गया है, इस पॉइंट से इस पॉइंट को मिला दिया आपने, लेकिन ध्यान रखना ये जो है ये नाइन्टी नाइन्टी डिग्री होना चाहिए, 90 डिग्री मतलब परपेंडिकुलर बिल्कुल। इस पॉइंट से इस पॉइंट को आपने मैच कर दिया, मिला दिया। अब ये जो लाइन बनेगी आपकी नई, ये जो नया ट्रायंगल आपका ऊपर राइट ट्रायंगल बना है, इसमें ये जो हाइपोटेनस होगा ये आपका root 3 बनेगा। अब ये root 3 कैसे आया इसको भी अपन समझते हैं थोड़ी देर में।
यहाँ पे नया जो ट्रायंगल बन रहा है तो ये इसके लिए बेस क्या हो जाएगा, root 2, और जो परपेंडिकुलर है वो क्या हो जाएगा, 1, क्योंकि आपने 1 यूनिट लिया है। और ये जो हाइपोटेनस है क्या आएगा, root 3, लेकिन ये root 3 कैसे आएगा इसको अब डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे root 3 बनाया, वापस वही formula square is equal to P square plus B square, perpendicular का स्क्वायर, बेस का स्क्वायर, हाइपोटेनस का स्क्वायर। हाइपोटेनस अभी फाइंड करना है, हमें पता नहीं था, लेकिन मैंने यहाँ लिख के बता दिया आपको कैसे आएगा, अभी डिस्कस करेंगे। पी मतलब परपेंडिकुलर, तो यहाँ पे कितना है, 1 है, तो मैंने 1 का स्क्वायर किया। यहाँ पे बेस इस ट्रायंगल के लिए कितना है, root 2 है, तो root 2 का स्क्वायर किया, 1 का स्क्वायर 1 आ गया, root 2 का जो स्क्वायर है वो 2 आता है, ध्यान रखेगा। तो कुल मिला के 1 प्लस 2 3 आ गया है। ओके, तो यहाँ पे एच स्क्वायर की जो वैल्यू है वो 3 है, लेकिन अभी अभी हमने डिस्कस किया था कि जब भी आपका एच की वैल्यू निकालना हो तो ये स्क्वायर हटा के आप इसको रिप्लेस करके आप रूट चढ़ा दीजिए इधर, तो एच की वैल्यू जो root 3 आ गई। तो मतलब यहाँ पे जो हाइपोटेनस है वो root 3 मिल चुका है। अब हमें ये root 3 इस पूरे number line पे प्लॉट करना है। जैसे हमने root 2 को प्लॉट किया था, ये आपकी डिस्टेंस हमने यहाँ प्लॉट की थी, सेम ये जो root 3 है ये हमें यहाँ प्लॉट करना रहेगा। तो आप इसको भी मेजर कर सकते हो या कंपास की हेल्प से आप इसको आर्क बना सकते हो। तो फिलहाल के लिए अगर हमने एक, मैं एक अंदाज से चीज़ें बता रहा हूँ यहाँ पे फ़िलहाल, तो ये यहीं कहीं आएगा 1 और 2 के बीच में ही। तो root 3 की जो वैल्यू है ये यहाँ पे हमने प्लॉट की, तो ये root 3 की वैल्यू आ गई इस तरह से। तो ये number line पे हमने प्लॉट कर दिया। सेम इसी तरह से आप root 4, root 4 मतलब 2 होता है, ध्यान रखिएगा। तो root 4, root 5 को भी प्लॉट कर सकते हो, सेम यही मेथड, कोई दिक्कत नहीं है। अब अगर आपको root 4 को प्लॉट करना है तो आपके लिए अब बेस क्या हो जाएगा, root 3, और इस पे ही वापस से अगर आपको आगे बढ़ाना है तो आप इस पॉइंट पर 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे इस तरह से कुछ, और ये पॉइंट से इस पॉइंट को मैच कर देंगे, तो ये आप, आपका जो अगला आएगा ये क्या आ जाएगा, root 4, root 4 मतलब 2 आ जाएगा, ध्यान रखिएगा। अब अगर आप वापस, आ, root 4 कैसे आएगा वो भी यही प्रोसेस होगी। आप इस तरह से मैं सॉल्व करके बता देता हूँ, चाहें तो आप root 4 को भी, तो root 4 के लिए भी आप ये मेथड सॉल्व कर सकते हैं, H square is equal to P square plus B square. P की वैल्यू यहाँ पे हो जाएगी 1, क्योंकि 1 यूनिट हमेशा अपन ले रहे हैं, ये भी 1 यूनिट है, ये भी 1 यूनिट है, यहाँ पे भी 1 यूनिट लिया हमने, तो परपेंडिकुलर 1 स्क्वायर हो गया, प्लस बेस कितना है यहाँ पे इसके लिए root 3। ओके, क्लियर हो रहा होगा, root 3 का स्क्वायर क्या हो रहा है यहाँ पे, अगला जो ट्रायंगल बना ये वाला, तो यहाँ पे ये जो root 3 है, क्योंकि हमने root 3 जो बेस माना और परपेंडिकुलर जो 1 है यहाँ पे आगे जो बढ़ाने के लिए 90 डिग्री, ओके, तो परपेंडिकुलर 1 लिखा, बेस को root 3 लिख दिया है। अब ये root 4 कैसे मिलेगा बताता हूँ। तो 1 का स्क्वायर 1 और root 3 का स्क्वायर 3 आएगा, तो 1 प्लस 3 4 आ गया है। तो यहाँ पे एच स्क्वायर, लेकिन एच की वैल्यू निकालना है इस पर्टिकुलर लाइन के लिए, तो यहाँ पे root 4 आ गया, root 4 मतलब 2 होता है। ओके, तो कुल मिला के 2 आ गया। अब इस वापस 2 को अगर यहाँ प्लॉट करना है तो 2 तो वैसे 2 की जगह प्लॉट हो ही जाएगा, लेकिन अगर आप फिर भी सेटिस्फाई नहीं है तो आप इसको ड्रॉ कर सकते हो कंपास के हेल्प से। आप जब ड्रॉ करोगे तो ये जो पॉइंट है आपका 2 पे आ जाएगा एग्जैक्ट। तो ये क्लियर हो गया होगा ये 3 पॉइंट। अब एज it is root 5 को भी आप प्लॉट कर सकते हो। अब आपका बेस क्या हो जाएगा, root 4 हो जाएगा, इस पर आप 90 डिग्री बनाइए, 1 यूनिट हो जाएगा, यहाँ से यहाँ तक मैच करिए, ये जो आएगा ये root 5 हो जाएगा, खुद ही खुद आ जाएगा।
यहाँ पे root 4 आपका क्या हो जाएगा, इस जगह परपेंडिकुलर ये बेस हो जाएगा और परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा 1। इसी मेथड से आप वापस सॉल्व करोगे तो रूट फाइव आएगा। फिर इस रूट फाइव को आप number line पे प्लॉट कर सकते हैं इधर इस तरह से एरो बना, आर्क बना के। तो कुल मिला के ये पूरा जो है स्पाइरल आप बना सकते हो, पूरा स्पाइरल। ये आपकी एक्सरसाइज 1.2 का एक क्लासरूम एक्टिविटी भी है, एक एक्टिविटी है इस तरह की जिसमें ये पूरा स्पाइरल आपको ड्रॉ करना है। तो हमने स्पाइरल अभी ही कवर कर लिया एग्जाम्पल में ही। तो मुझे उम्मीद है कि root two, root three, root four और रूट फाइव या इस तरह के जो नंबर्स हैं, इरेशनल नंबर्स, कैसे number line पे आप प्लॉट करेंगे, ये पूरा टॉपिक क्लियर हो गया होगा। इससे रिलेटेड कोई भी अगर डाउट तो आप हमें कमेंट करें, या कुछ छूट गया कोई चीज़ मुझसे या आप पूछना चाह रहे हो तो आप ज़रूर कमेंट करें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।